हाँ।
मैं पहला सवाल आशुतोष सर आपसे ही करूँगा कि ये जिस रूप में अमृतपाल सिंह का एक ये पूरी परिघटना सामने आई है, उसे हम कैसे समझ सकते हैं?
जी।
आखिर ऐसे कौन से कारण हैं जिसके चलते अभी एकदम से ये ऐसा मुद्दा सामने आ गया और बार-बार यह चर्चा होने लगी कि फिर से खालिस्तान आंदोलन उभर कर सामने आ सकता है और इसको तुरंत ही दबाने की ज़रूरत है। इसे आप कैसे देखते हैं?
देखिए, जो ये अमृतपाल सिंह की जो घटना हुई है, इस घटना से हमें पीछे जाना पड़ेगा। 2015 में पंजाब में गुरु ग्रंथ साहिब की बेअदबी हुई थी और उसके बाद फायरिंग हुई थी तो कुछ लोगों की डेथ हुई थी और वो एक बहुत बड़ा इशू बना था। उसी समय एक उधर बठिंडा में भी स्पूरियस सीड का मामला आया था, तो कुछ किसानों ने आत्महत्या की थी, जो वो फेलियर हुई थी कॉटन क्रॉप्स की। तो पंजाब में, पंजाब की स्थिति बहुत अच्छी नहीं है अभी। अगर आप देखें पंजाब में ग्रीन रेवोल्यूशन बहुत पहले ही अपनी पारी खेल चुका है और पंजाब की इकॉनमी भी वन सेक्टर इकॉनमी है, एग्रीकल्चरल सेक्टर है, वो भी कोई खास अच्छा नहीं कर पा रही है, वाटर टेबल नीचे जा चुका है और जो सॉइल की क्वालिटी है, न्यूट्रिएंट वैल्यू है, वो भी बहुत कम गया। तो अब बहुत ज़्यादा निराशा का एक माहौल है और पंजाब का यूथ जो है वो बाहर निकलने के फिराक में रहता है। एक तरह से एक एक निराशा की स्थिति हो गई है, एक एलिनेशन की स्थिति है। तो ऐसे में पंजाब जो है वो एक ऐसे दौर से गुजर रहा है जो कि काफी एक निराशा का दौर है और एक एक तरह से पतन का दौर है। और ये भी आप याद रखें कि पंजाब में बहुत अच्छे दिन भी देखे हुए हैं। 1980s में जब ग्रीन रेवोल्यूशन सक्सेसफुल था तो पंजाब एक मॉडल स्टेट के रूप में जाना जाता था। तो ये सारी चीजों को देखते हुए, और एक और चीज मैं आपको कहना चाहूँगा कमल जी कि पंजाब में जो एक जो रेडिकल विचारधारा है वो हमेशा रही है। आप अगर देखें तो जो अकाली दल का जो एक मेन ऑफिशियल अकाली दल मानते हैं वो तो मॉडरेट रहा है जब से जब प्रकाश सिंह बादल आए हैं 97 से, खासकर जब वो मुख्यमंत्री बने, और उसके पहले भी मतलब मेरे ख्याल में गुरचरण सिंह तोड़ा और ये इनकी जो जोड़ी बनी थी प्रकाश सिंह बादल की। लेकिन एक अकाली दल का एक धड़ा वैसा भी रहा है जो कि रेडिकल अपने रास्ते पे चला है, जैसे अकाली दल 1920, अकाली दल अमृतसर, फिर एक दल खालसा है। तो एक स्ट्रीक रही है पंजाब की राजनीति में, एक एक आयाम रहा है जो कि एक रेडिकल विचारधारा को पोषित करता रहा है। जहाँ तक अमृतपाल की बात है, अमृतपाल सिंह, आपने बहुत सही कहा कि अमृतपाल सिंह को थोड़ा सा हाइप किया गया है, कुछ ज्यादा ही इसको तवज्जो दी गई है मीडिया के द्वारा, लेकिन मुझे नहीं लगता, हमें हमेशा जब अमृतपाल सिंह की बात करते हैं और पंजाब के सिख, तो हमें पंजाब के सिखों में और बाहर के सिखों में जो कनाडा में है, अमेरिका में है, उन दोनों सिखों में अंतर करना चाहिए।
क्योंकि पंजाब के जो सिख हैं, मेरा ख्याल है कि, और मेरा विश्वास है, न ख्याल ही नहीं है, विश्वास भी है कि पंजाब के सिखों ने वो दौर देखा हुआ है और इसलिए वो बिल्कुल नहीं चाहते कि वो उस दौर में वापस जाएँ। तो अमृतपाल सिंह जो हैं एक फ्रिंज एलिमेंट को रिप्रेजेंट करते हैं, एक ऐसा एलिमेंट जो हमेशा से पंजाब में रहा है, कोई नई बात नहीं है। पंजाब में हमेशा से एक घड़ा ऐसा रहा है जो कि रेडिकल विचारधारा से प्रभावित रहा है और जहाँ आप ऑटोनमिस्ट पॉलिटिक्स कर लीजिए, सेसेशनिस्ट पॉलिटिक्स करिए, उसका समर्थन रहा है। आप अभी देखें जो सिमरजीत सिंह मान का जीतना चुनाव में, ये क्या द्योतक है, इस किस बात का द्योतक है? सिमरजीत मान ने हमेशा ये सेसेशन की बात करी है, उन्होंने खालिस्तान के डिमांड को उठाया है। जी।